हेलो गाइस, आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ आलू बैंगन की आसान सी सब्ज़ी जो कि झटपट बनती है। सबसे पहले जो है बैगन को कटिंग कर लेंगे इस तरह से और आलू को भी कटिंग कर लेंगे। छिलका रहने से अलग ही स्वाद आता है, इसीलिए मैंने यहाँ पे छिलका नहीं निकाला है। और प्याज कटिंग कर लेंगे, साथ ही तैयार कर लेंगे लहसुन मिर्च का पेस्ट। उसके बाद कढ़ाई गरम कर लेंगे। कढ़ाई गरम होने पर उसमें तेल डाल देंगे और जब हमारा तेल गरम हो जाएगा तब हम उसमें ऐड कर देंगे जीरा। और जीरा जब चटक जाएगा तब हम उसमें ऐड करेंगे प्याज बारीक कटा हुआ। प्याज ऐड करने के बाद हम इसमें करची चला लेंगे और प्याज को ब्राउन होते तक भून लेंगे। ये जो है आलू बैंगन बनाने का आसान तरीका है। यहाँ पे प्याज है वो भुन चुका है, आप देख सकते हैं कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे लाल कश्मीरी मिर्च, साथ ही ऐड करेंगे हल्दी। उसके बाद जो है इसमें करची चला लेंगे, थोड़ा टाइम भून लेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे लहसुन मिर्च का पेस्ट। लहसुन मिर्च का पेस्ट ऐड करने के बाद इसमें करची चला लेंगे और थोड़ा टाइम इसको भून लेंगे। अब आप देख सकते हैं रंगीन मिर्च का कलर जो है वो आने लगा है। अब इसमें ऐड कर देंगे मसाला। जो मसाला आप लोग यूज़ करते हैं वो ऐड कर सकते हैं, घर में जो भी मसाला हो। अब इसमें करची चला लेंगे और कुछ टाइम इसको भून लेंगे। अब देख सकते हैं मसाला जो है वो भून रहे हैं। जैसे ही मसाला भूनते जाता है इसका कलर चेंज होते जाता है। इसमें ऐड कर देंगे नमक स्वाद अनुसार। अब मसाला भुन चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे आलू और फिर करची चला लेंगे और इसको कुछ टाइम भूनेंगे।
आलू को पहले हल्का सा पका लेना है, क्योंकि बैगन जो है वो जल्दी पक जाता है। तो एक साथ अगर डालेंगे तो बैगन का पेस्ट बन जाएगा। इसीलिए पहले आलू को पका लेना है, इसको कवर करके, फिर अनकवर करके करची चला के इस तरह से। अब फिर से अनकवर करके करची चला लेंगे। कम फ्लेम में इसको पकाना है, भुनना है आलू को। अब हमारा आलू जो है वो हल्का सा पक चुका है। अब इसमें हम बैगन ऐड कर देंगे। बैगन ऐड करने के बाद इसमें करची चला लेंगे। अब बैगन को आलू के साथ में भूनेंगे इसको। तो इसके लिए इसे कवर करके पकाएँगे और कुछ टाइम बाद इसे अनकवर करके इसमें करची चला लेंगे। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा बैगन जो है वो पक चुका है। लेकिन आलू थोड़ा सा बचा है तो इसको थोड़ा और पका लेंगे दो मिनट। अब अनकवर करके इसमें करची चला लेंगे। अब यहाँ पे दोनों पक चुका है तो इसमें ऐड कर देंगे गरम मसाला और साथ ही ऐड करेंगे धनिया पत्ती। अब हमारा aloo baingan ki sabji जो है वो रेडी हो चुकी है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे खुशबू अच्छा आ रहा है इसका सब्जी का और टेस्ट भी आएगा जैसे लग रहा है देख के। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। Thank you.